हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं आपका अपना निजी सलाहकार AmitRajSharma और आप देख रहे हैं YouTheReal. वीडियो के प्रारंभ में ही मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप इस प्लान की eligibility criteria, plan option, maturity and death benefit की डिटेल के साथ में जो इस प्लान में सिंगल लाइफ का ऑप्शन है, अगर उसकी भी डिटेल को समझना चाहते हो उदाहरण के साथ में, तो वीडियो आपको मिलेगा Life Insurance प्लेलिस्ट में, जिसका थंबनेल आपकी स्क्रीन के ऊपर है और इसका जो लिंक है वो आज की वीडियो के एंड कार्ड में आपको मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप ये वीडियो देख सकते हैं, तो आपको पूरी प्लान की डिटेल मिल जाएगी। अब क्योंकि चैनल पे प्रति एक वीडियो आप ही लोगों के सुझाव और प्रश्न के अनुसार आते हैं, तो इसलिए आप लाइक बटन पे क्लिक करके अपनी सहमति जताएं कि हम हमेशा आपके प्रश्न के अनुसार ही वीडियो लाते रहें। और नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उस पर सब्सक्राइब पे क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें, जिससे कि जब भी वीडियो आपके सुझाव और प्रश्न के अनुसार आए आपको उचित समय पे मिल जाए। तो आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं joint life benefit की। तो joint life benefit अगर आप लेते हैं, मतलब कि joint life protection भी इसको कहा गया है इस प्लान के अंदर। अगर आप जॉइंट लाइफ कवर लेते हैं तो जो आयु सीमा है वो है 18 साल से लेके 50 साल। और जॉइंट लाइफ में अगर अपने स्पाउस को आप अंडर द कवर करते हैं तो मान लीजिए आपने अपने लिए 10 लाख का सम अश्योर्ड लिया तो उसका जो 20% अमाउंट होगा वो जॉइंट लाइफ का कवर होगा आपके स्पाउस का। और जॉइंट लाइफ ऑप्शन आप केवल लिमिटेड पे ऑप्शन के साथ ही ले सकते हैं, सिंगल पे ऑप्शन के साथ में नहीं। अब हम एक यहाँ पे उदाहरण लेके चल रहे हैं, उसी के चलते हम सारे जो एग्जाम्पल के साथ सारे बेनिफिट समझेंगे, ठीक है। तो ध्यान से समझिएगा, हम यहाँ पे 35 साल की उम्र मान रहे हैं श्रीमान जी की, और जो श्रीमती की है वो 32 साल की उम्र मान रहे हैं। पॉलिसी टर्म 16 साल का, प्रीमियम पेमेंट हम 18 साल का ले रहे हैं। और जो सालाना प्रीमियम यहाँ पे पे की जा रही है वो है 1 लाख रुपए की। अब इस डिटेल के साथ में जो लॉयल्टी एडिशन रेट है वो 11.25% का है, और जो गारंटेड maturity benefit का जो रेशो है वो है 109.10%। इसका पूरा चार्ट होता है जो ऑलरेडी Telegram पे शेयर कर दिया गया है। अब श्रीमान जी के हिसाब से जो यहाँ पे लाइफ कवर बैठेगा 1 लाख रुपए का अगर प्रीमियम, प्रीमियम पे करेंगे तो 12.5 लाख रुपए का, और 12.5 लाख का 20% निकालेंगे तो 2.5 लाख रुपए यहाँ पे उनके स्पाउस जो श्रीमती है उनके लिए यहाँ पे लाइफ कवर हो गया। अब लॉयल्टी एडिशन आपको पता है कि जब प्रीमियम पेमेंट टर्म कंप्लीट होता है उसके बाद ही मिलना स्टार्ट होता है, अक्योर्ड होना स्टार्ट होता है, और वो मैच्योरिटी तक इकट्ठा होता रहता है, जो कि टोटल जो प्रीमियम पे किया गया था उसका एक निश्चित प्रतिशत होता है। अब 16 साल का यहाँ पे हमारा पॉलिसी टर्म है, 8 साल का प्रीमियम पेमेंट टर्म है, तो 8 साल का यहाँ पे लॉयल्टी एडिशन पीरियड हो गया। तो 11.25% की दर से, मतलब कि 8 लाख यहाँ पे प्रीमियम हो गया, क्योंकि 1 लाख प्रीमियम साल का पे किया जा रहा है, तो 8 लाख का 11.25% निकाल के उसमें 8 का गुणा कर देंगे तो 7,20,000 रुपए का ये लॉयल्टी एडिशन अमाउंट हो गया। अब गारंटेड maturity benefit का भी क्या है कि जो टोटल प्रीमियम पे किया जाता है उस पर एक रेशो जो होता है अप्लाई करके आपको गारंटेड maturity benefit दिया जाता है, जो कि यहाँ पे है 109.10%। तो 8 लाख का प्रीमियम पे किया है, 1 लाख के सालाना के हिसाब से 8 साल के प्रीमियम पेमेंट टर्म में, तो उसका एक सौ नौ दशमलव एक आठ एक शून्य प्रतिशत निकालेंगे तो 8,72,800 रुपये का अमाउंट हो जाएगा। तो जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा वो क्या होगा, loyalty addition plus guaranteed maturity benefit, दोनों को हम जोड़ देंगे तो 15,92,800 रुपये का अमाउंट हो जाएगा maturity benefit.
ठीक है जी। अब क्योंकि ये जॉइंट लाइफ है तो इसके अंदर एक एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन है। मान लीजिए प्रीमियम पेमेंट टर्म के दौरान जो प्राइमरी मेंबर है, मतलब कि जो श्रीमान है, उनकी अगर डेथ हो जाती है तो ऐसे में प्लान के अंदर जितनी भी प्रीमियम पेमेंट टर्म बची हैं वो उसके लिए श्रीमती जी को सारे प्रीमियम नहीं पे करने होंगे, प्रीमियम वे ऑफ हो जाएंगे। प्लान यूं का तू चलता रहेगा और पंद्रह लाख बयानवे हज़ार आठ सौ रुपये श्रीमती जी को maturity benefit के रूप में मिल जाएंगे हमारे उदाहरण के अनुसार। और अगर मान लीजिए लाइफ अश्योर्ड और इसी के साथ में अगर दोनों की ही डेथ हो जाती है, जॉइंट लाइफ कवर है, दोनों की डेथ हो जाती है, तो भी प्लान कंटिन्यू चलता रहेगा, प्रीमियम माफ़ हो जाएंगी और पंद्रह लाख बयानवे हज़ार आठ सौ रुपये का जो अमाउंट है वो नॉमिनी को पे कर दिया जाएगा। तो इसमें ऑलरेडी आपको एक प्रीमियम वेवर राइडर जो है इंक्लूडेड मिलता है जॉइंट लाइफ के केस में। तो इसी वजह से जो ये राइडर हैं इस प्लान में, पहला है accidental death benefit rider plus, दूसरा है क्रिटिकल इलनेस राइडर, तीसरा है सर्जिकल केयर, चौथा है हॉस्पिटल केयर और पांचवा है इसमें प्रीमियम वेवर ऑफ राइडर, जिसे हम वेवर ऑफ प्रीमियम राइडर भी कहते हैं। ये जो चारों राइडर हैं, मतलब पांचों राइडर है, अगर आपने लिमिटेड पे ऑप्शन लिया है तो आप इनको अवेल कर पाएंगे। अगर आप जॉइंट लाइफ ऑप्शन लेते हैं तो इनमें से आप कोई भी राइडर अवेल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसमें already waiver of premium rider जो है इन बिल्ड है। बात करते हैं लोन कितना मिल सकता है। जो सरेंडर वैल्यू है उसका 80% तक का जो अमाउंट है इस प्लान में आप लोन ले सकते हैं। अभी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट इनके पॉलिसी डॉक्यूमेंट में शो हुआ वो आठ दशमलव चार शून्य प्रतिशत का था और ये चेंज होता रहता है, आपको पता है। और आप जानते हैं कि जब आप दो साल लगातार प्रीमियम पे कर लेते हैं इस तरीके के प्लान में तो आप पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सिंगल पे ऑप्शन लेंगे तो जैसे ही आपका पॉलिसी बॉन्ड इशू होगा, राइट, फ्री लुकअप पीरियड कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद अगर एक साल के बाद अगर आप सरेंडर करना चाहते हैं उसके अंदर तो आप सरेंडर कर पाएंगे सिंगल प्रीमियम के केस में। रिवाइवल पीरियड इसमें आपको पाँच साल का मिलता है, फ्री लुकअप पीरियड मिलता है पंद्रह दिन का अगर मंथली मोड ऑफ प्रीमियम आपने लिया है, अन्यथा तीस दिन का आपको मिलता है फ्री लुकअप पीरियड अगर आपने ईयरली, हाफ ईयरली या क्वार्टरली मोड ऑफ प्रीमियम यहाँ पे लिया है। I am sorry, ये ग्रेस पीरियड है जिसे मैंने फ्री लुकअप पीरियड यहाँ पे बोल दिया। अब हम बात करते हैं रिड्यूस पेड अप पॉलिसी के बारे में, क्योंकि ये बेनिफिट इस प्लान में आपको मिल जाता है। अगर दो साल प्रीमियम पे करने के बाद में आप प्रीमियम नहीं पे कर पाते हैं तो policy reduce paid up policy बन जाएगी। और फ्री लुकअप पीरियड अगर आप डायरेक्ट प्लान लेते हैं तो पंद्रह दिन का होता है, अगर आप ऑनलाइन लेते हैं तो तीस दिन का होता है। और जब policy reduce paid up policy बन जाती है तो आपको पता है कि जो पेड अप पॉलिसी फैक्टर होता है उसकी ज़रूरत पड़ती है। जितने साल आपने प्रीमियम पे कर दिया है और जितने साल पे करना था डिवाइड कर देते हैं उससे, तो यहाँ पे आपको reduce paid up policy factor निकल के आ जाता है। जब policy reduce paid up policy हो जाती है तो लॉयल्टी एडिशन नहीं मिलेगा, क्योंकि प्रीमियम पेमेंट टर्म कंप्लीट जब होती है प्रीमियम पे करते हुए तभी आपको ये मिलता है। और जब policy reduce paid up policy हो जाती है तो किसी भी तरीके का राइडर भी यहाँ पे वर्क नहीं करता है। और जॉइंट लाइफ के केस में जो maturity benefit मिलता है रिड्यूस पेड अप पॉलिसी के केस में, वो मिलता है reduce paid up guaranteed maturity benefit. अब हमने ऑलरेडी उदाहरण हम लेके चले तो उसी को हम यहाँ पे अप्लाई कर लेते हैं और मान लेते हैं कि चार साल प्रीमियम पे करने के बाद श्रीमान ए जिनकी उम्र पैंतीस साल के, वो प्रीमियम यहाँ पे नहीं पे कर पा रहे हैं। तो क्या करेंगे, चार साल प्रीमियम पे कर रहा है, आठ साल पे करना था तो चार को डिवाइड कर देंगे आठ से, तो शून्य दशमलव पाँच जो होगा reduce paid up policy factor आ जाएगा। और चार साल में प्रीमियम कितना पे कर लिया होगा, चार लाख रुपए का। और जो गारंटेड maturity benefit है उसका जो रेशो अप्लाई किया जाता है किस पे किया जाता है, टोटल पेड प्रीमियम पे। तो चार लाख का एक सौ नौ दशमलव एक शून्य प्रतिशत निकालेंगे तो चार लाख छत्तीस हज़ार चार सौ रुपये का आ जाएगा अमाउंट। अब ये जो चार लाख छत्तीस हज़ार है इसमें हम शून्य दशमलव पाँच का गुणा कर देंगे तो ये reduce paid up maturity guaranteed benefit हो जाएगा, जो कि दो लाख अट्ठारह हज़ार दो सौ रुपये का होगा। अब इसी के साथ में बात आती है लाइफ कवर का अमाउंट कितना रहेगा। तो जैसा कि हमने उदाहरण लिया था तो हमें पता है जो प्राइमरी मेंबर है जिसको हमने यहाँ पे नाम दे दिया श्रीमान ए का, ठीक है, साढ़े बारह लाख रुपए का बैठ रहा है। तो साढ़े बारह लाख में हम गुणा कर देंगे शून्य दशमलव पाँच का, तो छः लाख पच्चीस हज़ार हो जाएगा। ये हो जाएगा रिड्यूस लाइफ कवर, जिसे आप सम अश्योर्ड ऑन डेथ भी कह सकते हैं। तो जो स्पाउस का कवर हो जाएगा वो मतलब छः लाख पच्चीस हज़ार का ही बीस प्रतिशत होगा, मतलब जो reduce sum assured on death होगा उसका ही बीस प्रतिशत। तो ऐसे में यहाँ पे हमारे उदाहरण के हिसाब से एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये का यहाँ पे कवर हो जाएगा। और देखिए जॉइंट लाइफ ऑप्शन अगर आप लेते हैं, ये प्लान लेते हैं, तो इसमें सुसाइड जो है एक्सक्लूजन का हिस्सा है। बाकी ऑलरेडी पहला वीडियो अवेलेबल है, पीडीएफ आपको मिल जाएगी Telegram चैनल पे, तो आपको सब कुछ।